नमस्कार, आप सभी का BYJU'S IAS Hindi में बहुत स्वागत है। स्टूडेंट्स, मैं आशा करता हूं आप सभी स्वस्थ होंगे। आज की इस क्लास में हम 4 जून 2021 को द हिंदू समाचार पत्र में प्रकाशित प्रमुख समाचारों और आलेखों का विश्लेषण करेंगे। क्लास को आगे बढ़ाते हैं और सबसे पहले देखते हैं आज के विषयों की सूची को। आज की क्लास में हम सबसे पहले देखेंगे सतत विकास लक्ष्य और भारत, इसके बाद डिजिटल टैक्स विवाद, फिर द्विपक्षीय संबंध और आंतरिक राजनीति, इसके बाद राजद्रोह की सीमा तय करने का समय, सुप्रीम कोर्ट का एक निर्णय देखेंगे। इसके बाद नासा द्वारा शुक्र ग्रह के लिए दो नए मिशनों की घोषणा और सबसे अंत में मुख्य परीक्षा अभ्यास प्रश्न और उनके उत्तरों की रूपरेखा को देखेंगे। क्लास का पूरा फायदा उठाने के लिए अंत तक मेरे साथ बने रहिए और शुरू करते हैं पहले टॉपिक को। स्टूडेंट्स, हमारे पहले समाचार को पेज संख्या एक और आठ से लिया गया है। इसे आप जीएस टू गवर्नेंस के साथ में जोड़ सकते हैं। समाचार है significant progress in SDGs on clean energy health NITI index. दरअसल स्टूडेंट्स, नीति आयोग ने इस इंडेक्स को 2018 से शुरू किया था, इस बात पर निगाह रखने के लिए कि सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स की तरफ भारत की प्रगति क्या हो रही है। अगर हम इस साल के इंडेक्स की बात करें तो इसमें स्वच्छ ऊर्जा, शहरी विकास और स्वास्थ्य में महत्वपूर्ण सुधार देखने को मिले हैं, जबकि उद्योग, नवाचार और बुनियादी ढांचा, अच्छे काम और आर्थिक विकास में हमें गिरावट देखने को मिली है। इसका एक बड़ा कारण बताया जा रहा है कोविड नाइनटीन महामारी के कारण हमारी अर्थव्यवस्था में जो गिरावट आई है वो। आगे बढ़ने के पहले सबसे पहले हम सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स के बारे में कुछ महत्वपूर्ण बिंदु देख लेते हैं, फिर यहां से आगे बढ़ेंगे। 2015 में संयुक्त राष्ट्र महासभा की बैठक में 2030 तक के लिए सतत विकास हेतु एजेंडे को तय किया गया और इसके अंदर में 17 टारगेट डिसाइड किए गए। ये 17 टारगेट जो डिसाइड किए गए, इनका आधार बनी थी एक पुरानी रिपोर्ट। 1983 में पर्यावरण तथा विकास पर विश्व आयोग को गठित किया गया था, जिसे पॉपुलरली ब्रंटलैंड कमीशन कहा जाता है। नॉर्वे के पूर्व प्रधानमंत्री इसकी अध्यक्षता थी। अब इस कमीशन की रिपोर्ट आई 1987 में और इसमें कहा गया कि आने वाली पीढ़ी की अपनी आवश्यकताओं को पूरा करने की क्षमता से समझौता किए बिना वर्तमान पीढ़ी की आवश्यकताओं को पूरा करने हेतु जो विकास है वही वास्तव में सतत विकास है। आसान भाषा में समझिए कि जो हमारा हिस्सा है हमें केवल वही इस्तेमाल करना है, भविष्य की पीढ़ियों की जो हवा और पानी है, जो अन्य संसाधन है, वो इस्तेमाल नहीं करने हैं। और अगर हम विकास की इस अवधारणा के आधार पर आगे बढ़ते हैं तो यही सतत विकास कहा जाएगा।
अब आप लोग यहाँ पर देख लीजिए, इन सत्रह टारगेट्स की लिस्ट है आप लोगों के सामने, इसको आप लोग देख सकते हैं। पहला वाला जैसे है बहुत महत्वपूर्ण रहता है, नो पावर्टी। दूसरा वाला है zero hunger, good health and wellbeing, quality education, gender equality, clean water and sanitation. तो इस तरीके से ये 17 टारगेट्स हैं। थोड़ा सा आप इसको रिवाइज कर लीजिएगा, दिमाग में अगर आइडिया रहेगा तो अच्छा रहेगा। कुछ एक टारगेट जो बहुत चर्चा में रहते हैं, जैसे नो पावर्टी हो गया, जीरो हंगर है, एजुकेशन वाले हैं, रिन्यूएबल एनर्जी वाले हैं, क्लाइमेट एक्शन है 13 नंबर का। ये गाहे बगाहे आपके सामने अलग से भी चर्चा में आते हैं, तो विशेष रूप से आप लोग ध्यान रखें। सेवनटीन्थ थोड़ा सा अलग है। इन टारगेट्स को अचीव करने के लिए, इन गोल्स को अचीव करने के लिए जो आपसी सहयोग है अलग-अलग देशों के मध्य में, संस्थाओं के मध्य में, उसकी बात करता है, तो थोड़ा सा इस पर विशेष ध्यान रखेंगे। अब स्टूडेंट्स, हम इस साल की जो नीति आयोग की इंडेक्स है उसकी बात कर लेते हैं। इस इंडेक्स के अंदर में 75 पॉइंट्स के साथ में केरल ने टॉप किया है। उसके बाद तमिलनाडु और हिमाचल प्रदेश बहत्तर अंकों के साथ में है। अगर हम कुछ एक विशेष टारगेट्स और उनमें टॉप करने वाले स्टेट्स की बात करें तो आप यहां देखिए, नो पॉवर्टी में तमिलनाडु ने टॉप किया है, काफी अच्छा इनका प्रदर्शन रहा वहां पर। जीरो हंगर की बात करते हैं तो केरल ने यहां पर बहुत शानदार प्रदर्शन किया है। क्वालिटी एजुकेशन में आप अगेन देख सकते हैं केरल को। तो इस तरीके से शुरुआत के जो चार पांच राज्य हैं इन पर आप ध्यान दे सकते हैं। हम थोड़ा सा और आगे बढ़ते हैं, कुछ एक कॉन्सेप्चुअल जरा बातों को यहाँ पर देख लेते हैं। देखिए, ये तो फैक्चुअल डेटा है, इसको मैंने यहाँ पर समराइज फॉर्म में आप लोगों के लिए करवा दिया है ताकि आसानी रहे। सबसे अच्छा प्रदर्शन मैंने अभी बताया इन राज्यों का है। सबसे खराब प्रदर्शन की अगर हम बात करें तो बिहार, झारखंड और असम है। और जिन राज्यों ने बहुत कमिटमेंट दिखाया है, काफी सुधार दिखाया, वो राज्य कौन से हैं स्टूडेंट्स? मिजोरम और हरियाणा। बड़ी अच्छी बात है। अब हम कॉन्सेप्चुअल जरा बात पर आते हैं। दरअसल इस इंडेक्स के बारे में विशेषज्ञ अलग-अलग राय रख रहे हैं। जैसे 2018 में समाज में असमानता को देखने के लिए खास तौर पर आर्थिक स्तर पर पाल्मा अनुपात का प्रयोग किया गया था और 2019 के अंदर में गिनी कोफिशिएंट का प्रयोग किया गया था। इकोनॉमी की अपनी पढ़ाई के अंदर में आप लोगों ने गिनी कोफिशिएंट के बारे में जरूर पढ़ा होगा। यहाँ पर जितना आवश्यक है उतना मैं बता के जाऊंगा, उसकी आप बिल्कुल टेंशन मत लीजिए। तो गिनी कोफिशिएंट और पाल्मा अनुपात जो है ये आर्थिक स्तर पर असमानता को प्रदर्शित करने के लिए प्रयोग किए जाते हैं। लेकिन कहानी में ट्विस्ट तब आया जब 2020 के इंडेक्स में इनका इस्तेमाल नहीं किया गया है। क्या-क्या वहां पर हुआ है अभी मैं बताऊंगा आपको।
उसके पहले हम जरा बात कर लेते हैं पाल्मा अनुपात की। पाल्मा अनुपात जो है सकल राष्ट्रीय आय के अंदर में जनसंख्या के सबसे अमीर 10% हिस्से को सबसे गरीब 40% हिस्से से विभाजित करने पर प्राप्त होता है। अब इन दोनों को मिला करके हो गया 50%, बाकी बचा जो 50% है वो मध्य वर्ग को संदर्भित करता है। और किसी राष्ट्र के अंदर में वहां पर स्थितियां किधर जाने वाली हैं ये डिपेंड करेगा मिडिल क्लास के ऊपर में कि वो किस तरफ जाता है, अमीरों की तरफ या जो गरीबों का हिस्सा है उसकी तरफ। तो ये है पाल्मा अनुपात। एक हद तक नया कॉन्सेप्ट है। चिली के एक अर्थशास्त्री रहे हैं मिस्टर पाल्मा, उन्हीं के नाम पर इसका नाम रखा गया है। अब हम बात कर लेते हैं गिनी कोफिशिएंट की। 1912 में इसे इटली के एक सांख्यिकीविद थे मिस्टर कोराडो गिनी, उनके द्वारा इसको विकसित किया गया था। और इसमें एक बड़ी खास बात होती है कि इस कोफिशिएंट की वैल्यू अगर जीरो है और अगर वन है तो जीरो है तो यह पूर्ण समानता को दिखाता है और अगर एक है तो पूर्ण असमानता को दिखाता है। और आर्थिक हलकों के अंदर में अर्थशास्त्री वगैरह जो है वो एक लंबे समय से गिनी कोफिशिएंट का इस्तेमाल करते रहे हैं किसी समाज के अंदर में आर्थिक असमानता को दिखाने के संदर्भ में। अब आप लोग पाल्मा और गिनी कोफिशिएंट दोनों को जोड़िए, इन दोनों से हमें कंक्रीट जानकारियां प्राप्त होती हैं, स्पष्ट जानकारियां प्राप्त होती हैं आर्थिक स्थिति के बारे में। लेकिन बनिस्पत इसके इस बार सरकार ने सामाजिक समानता के जो अन्य संकेतक हैं जो थोड़ा सा अस्पष्ट रहते हैं उनका प्रयोग किया, जैसे कि राज्य विधानसभाओं और पंचायती राज संस्थाओं में महिलाओं और अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति के प्रतिनिधियों का प्रतिशत क्या है। इसके अलावा अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति समुदायों के खिलाफ अपराध के स्तर क्या है। अब यहाँ पर विशेषज्ञ यही विषय उठा रहे हैं कि ये दोनों को देखना बहुत अच्छी बात है, इनको शामिल करना चाहिए था, लेकिन गिनी कोफिशिएंट या पाल्मा अनुपात उनको भी साथ में रखना चाहिए था। इससे दो काम हो जाते, एक तो हमें सामाजिक स्थिति का अनुमान मिल जाता और दूसरा हमें आर्थिक स्थिति का भी आंकड़ा मिल जाता। अनुभव ये बताते हैं कि ऐसे समाज और ऐसे वर्ग जो आर्थिक रूप से जागरूक होते हैं, मजबूत होते हैं, आगे बढ़ रहे होते हैं, वो अपने सामाजिक अधिकारों के बारे में भी अधिक जागरूक पाए गए हैं। तो इसीलिए यहाँ पर जो विशेषज्ञ हैं वो पाल्मा और गिनी कोफिशिएंट को छोड़ने का विरोध करते हुए दिखाई पड़ रहे हैं। कुछ अन्य बिंदु देख लेते हैं इस इंडेक्स के संदर्भ में, जैसे उद्योग और बुनियादी ढांचे से संबंधित एसडीजी पर देश का स्कोर 10 अंक गिरकर 55 रह गया है, जबकि अच्छे काम पर स्कोर 3 अंक गिरकर 61 पर आ गया है। इसके अलावा स्वच्छ जल और स्वच्छता, इसमें भी पांच अंकों की गिरावट देखी गई है, जबकि भारत सरकार इस संदर्भ में बहुत सारी फ्लैगशिप योजनाओं को चला रही है। तो ये हमारा ध्यान इस ओर भी खींचता है कि बहुत सारी ऐसी योजनाएं हैं जिनका क्रियान्वयन प्रभावी तरीके से नहीं हो रहा है। और ध्यान रखना इस बात को, यह किसी विदेशी संस्था की रिपोर्ट नहीं है, यह भारत की अपनी निजी संस्था की रिपोर्ट है जो कि वस्तु स्थिति की तरफ हमारा ध्यान खींचती है। हम आगे बढ़ते हैं अपने अगले समाचार की तरफ। पेज संख्या छह से लिया गया है इसको, जीएस थ्री इकोनॉमी के साथ में इसे हम जोड़ेंगे। डिजिटल टैक्स टसल्स। अब जरा आप लोग ध्यान रखिएगा, इसी संदर्भ में कुछ एक बातें मैंने कल की क्लास में भी की थी आप लोगों से, तो उनको और इनको दोनों को जोड़ेंगे आज हम लोग। संयुक्त राज्य अमेरिका ने छह देशों ब्रिटेन, इटली, स्पेन, तुर्की, भारत और ऑस्ट्रिया, इनके आयातों के ऊपर में 25% टैरिफ, टैरिफ का मतलब आप एकदम आसान भाषा में समझिए टैक्स, कि यहां से जो भी सामान हमारे यहां पर आएगा लगभग दो बिलियन डॉलर के मूल्य की वस्तुएं और सेवाएं, इनके ऊपर हम 25% और टैक्स लगाएंगे। अब भाई इतना क्यों नाराज हो गया अमेरिका? दरअसल अमेरिका का यह कदम डिजिटल सेवा करों के संदर्भ में उठाया गया है, लेकिन कहानी में ट्विस्ट तब आया जब अंतरराष्ट्रीय कर वार्ता, जो कि डिजिटल टैक्स को लेकर अंतरराष्ट्रीय हलकों में बातें चल रही हैं, कल मैंने आपको ओईसीडी और जी ट्वेंटी के बारे में बताया था, तो इस वार्ता को जारी रखने के लिए अमेरिका ने इसे निलंबित भी कर दिया, लेकिन संकेत भी इस बात का दे दिया कि हम एक्सट्रीम कदम भी उठा सकते हैं। अब इन बातों के अलग-अलग मायने निकाले जा रहे हैं। हम अपने एग्जाम के संदर्भ में जो महत्वपूर्ण बिंदु हैं उनको देख लेते हैं। अमेरिका में एक संस्था है USTR, that is United States Trade Representative. इसका काम यह रहता है दुनिया के अलग-अलग देशों पर यह निगाह रखती है, जांच करती रहती है कि कहीं ऐसा तो नहीं हो रहा है कि कुछ ऐसे देश हैं जो अमेरिका की संस्थाओं के ऊपर में ज्यादा टैक्स लगा रहे हैं, उनकी कंपनियों के ऊपर में, और अगर उन्हें संदेह होता है तो फिर वो जांच बिठाते हैं। और जो वर्तमान संदर्भ में हम बात कर रहे हैं, इसकी जांच ट्रंप प्रशासन के द्वारा शुरू की गई थी इन देशों के संदर्भ में कि ये अमेरिका की जो टेक फर्म्स हैं, बड़ी-बड़ी माइक्रोसॉफ्ट है, एप्पल है, अल्फाबेट दैट इज गूगल वगैरह, इन सब के ऊपर में। तो इन्होंने अपनी रिपोर्ट में पाया कि हाँ, हमारी कंपनियों के साथ में अन्याय तो हो रहा है इन देशों में। देखिए, ये अमेरिका का मानना है, इन देशों के अपने अलग तर्क हैं, क्योंकि हम भारत में हैं तो हम भारत की बात अभी करेंगे।
तो इसी संदर्भ में इन्होंने सेक्शन 301 का इस्तेमाल करने की धमकी दी। इनका उद्देश्य क्या है कि अमेरिका के कंपनियों पर आप टैक्स लगाओगे तो आपके यहाँ से जो हमारे यहाँ वस्तुएं और सेवाएं आती हैं हम उन पर पलट के टैक्स लगाएंगे, फिर सारा हिसाब बराबर कर देंगे हम। भारत की अगर हम बात करें, क्योंकि हमें यहीं पर फोकस करना है अपने देश पर, भारत उन पहले देशों में से एक था जिसने फ्रांस के साथ 2016 में इक्वलाइजेशन लेवी, विज्ञापन सेवाओं वगैरह के ऊपर में कर लगाने का प्रस्ताव रखा था डिजिटल कंपनियों के ऊपर। इस साल भारत ने अपने यहाँ पर काम करने वाली अनिवासी ई कॉमर्स ऑपरेटर्स के ऊपर, जिनका कारोबार 2 करोड़ रुपए से अधिक का है, उनके व्यापार और सेवाओं पर 2% के डिजिटल सेवा कर को लागू किया। लेकिन साथ ही ये बात भी कही गई कि अगर मान लीजिए कोई ई कॉमर्स प्लेटफॉर्म है और वहां पर जो सामान बिक रहा है, जो सेवाएं दी जा रही हैं, वो किसी भारतीय संस्था के द्वारा दी जा रही हैं, तो फिर ये 2% का टैक्स नहीं लगेगा, कोई टेंशन लेने की बात नहीं है। और वैसे भी 2% के हिसाब से बहुत कम टैक्स लगाया है अन्य देशों की तुलना में अगर हम बात करें। अमेरिका ये 25% का टैरिफ लगाता है तब क्या होगा? एक्सपर्ट्स यहां पर कहते हैं कि अगर ऐसा हुआ तो भारत के निर्यात का 118 मिलियन डॉलर का जो हिस्सा है पूरा वो इसके अंदर आ सकता है और ऐसे में हमारे निर्यात पर नकारात्मक असर पड़ेगा, कई सारे क्षेत्र दुष्प्रभावित होंगे। अब यहां पर समझने वाली बात है कि भारत डिजिटल सेवा कर के पक्ष में क्या तर्क रखता है। भारत का कहना है कि ऐसी कई सारी टेक्निकल फर्म्स हैं, टेक फर्म्स हैं, जो कि भारत में बिना भौतिक उपस्थिति के, बिना फिजिकल प्रेजेंस के लाभ कमाती हैं और आसानी से उन पर इनकम टैक्स जो लगना चाहिए भारत में उससे बच भी जाते हैं, ये दिखा करके कि हम तो भारत से बाहर ऑपरेट कर रहे हैं। इस संदर्भ में चीजों को समझने के लिए मैंने कल की क्लास में ट्रीटी शॉपिंग और base erosion profit shifting BEPS के कॉन्सेप्ट को समझाया था आप लोगों को, थोड़ा उसको आप लोग जोड़िएगा। मैं थोड़ा सा आपको हिंट दे रहा हूं यहां पर कि कंपनियां क्या करती हैं कि ऐसी जगहों से ऑपरेट करना शुरू करती हैं जहां पर कम से कम टैक्स लगता है, हेडक्वार्टर अपने वहां दिखा देती हैं, लाभ भारत से कमा रही हैं और इस तरह से वो भारत में इनकम टैक्स से बच जाती हैं। भारत का यह कहना है कि हम इतना बड़ा बाजार प्रदान करते हैं इन कंपनियों को, इतने सारे एडवर्टीजमेंट अवेलेबल करवाते हैं, मुहैया करवाते हैं इन कंपनियों को हमारे देश के नागरिकों के माध्यम से, तो इनको जो आय होती है उसके ऊपर में कम से कम हमें कर लगाने का अधिकार तो मिलना चाहिए। कर लगाने का अधिकार एक राष्ट्र का एक संप्रभु अधिकार है, उसको हम एक्सरसाइज करने की दिशा में आगे बढ़ेंगे। अमेरिका ने अभी जो कार्य किया है इससे एक बात यह स्पष्ट हो जाती है कि अमेरिका जो उसकी टेक फर्म्स हैं जैसे अल्फाबेट है, अमेजन, एप्पल, फेसबुक, माइक्रोसॉफ्ट, इनके लिए वैश्विक स्तर पर अधिक से अधिक भागीदारी चाहता है।
और वो चाहता है कि ये कर विवाद जल्दी से जल्दी सुलझाए जाएं, क्योंकि अगर ये कर विवाद बढ़ेंगे तो फिर अमेरिका और चीन के मध्य फिर से एक ट्रेड वॉर आगे बढ़ सकता है। दुनिया की अर्थव्यवस्था जो पहले से ही कोविड नाइनटीन महामारी के कारण एक बड़ी गिरावट को देख रही है, तो वो एक अगले ट्रेड वॉर को शायद झेल नहीं पाएगी, उसके लिए तैयार नहीं है। मैंने आप लोगों को इस बारे में कल की क्लास में भी कई सारी बातें बताई थी। हालांकि यहां पर मैंने लिंक प्रोवाइड किया है, आप कल के वीडियो पर जा सकते हैं और वहां पर टाइम स्टैंप के अंदर में डिजिटल टैक्स वगैरह की जो बातें की गई हैं उस पर क्लिक करके इससे जुड़े हुए अन्य पहलुओं को भी समझ सकते हैं। इन दोनों को जोड़ करके समझेंगे तो आपका कॉन्सेप्ट और मजबूत हो जाएगा। मैं यहाँ पर कुछ एक बातें अंत में और जोड़ देना चाहता हूं। दरअसल अमेरिका जो ग्लोबल मिनिमम टैक्स की बात कर रहा है, वो चाहता है कि उस पर सभी संस्थाएं, सभी देश जल्दी से जल्दी बात करें, और इसीलिए उसने ये टैरिफ की धमकी दिखाई है कि या तो बात करो जल्दी से जल्दी ग्लोबल मिनिमम टैक्स के ऊपर में, नहीं तो हम आकर के अभी टैरिफ लगा देंगे। समझ रहे हैं? तो इस तरीके से दबाव की रणनीति को इस्तेमाल किया जा रहा है अमेरिका के द्वारा, और इसीलिए यहां पर इस बात को कहा गया है कि वो बड़े पैमाने पर वैश्विक भागीदारी चाहता है अपनी कंपनियों के लिए दुनिया के अलग-अलग देशों में। हम लोग पहुंच चुके हैं अपने अगले समाचार पर, और ये पेज संख्या 6 से लिया गया है। जीएस टू इंटरनेशनल रिलेशंस के साथ में इसको हम जोड़ लेंगे। Comments to avoid in long standing ties, बड़ा शानदार आर्टिकल है और आसान सा भी है, लेकिन मुद्दा बड़ा अच्छा है। भारत में राजनैतिक हस्तियों की कुछ कार्यवाहियां, आसान भाषा में कहें तो बयान, कई बार ऐसे आ जाते हैं जो दो देशों के अंतरराष्ट्रीय स्तर पर जो सौहार्दपूर्ण संबंध हैं उनके लिए हानिकारक साबित होते हैं। इसी संबंध में एक बयान का यहाँ जिक्र किया गया है। दिल्ली के मुख्यमंत्री के द्वारा कुछ समय पहले कहा गया कि कोरोना वायरस का सिंगापुर के अंदर में जो म्यूटेंट मिला है वो बच्चों के लिए बहुत हानिकारक है, और इस बात का सिंगापुर के अधिकारियों के द्वारा विरोध किया गया। विदेश मंत्री जयशंकर साहब ने भी विरोध किया। यहां तक कहा गया कि दिल्ली के मुख्यमंत्री के खिलाफ ऑनलाइन झूठ और हेरफेर से सुरक्षा अधिनियम के अंतर्गत कार्यवाही भी की जा सकती है। लेखक अब इसी बात को उठा करके लेकर के जाते हैं सत्तारूढ़ दल के गृह मंत्री की तरफ। बंगाल में हाल ही में चुनाव संपन्न हुए हैं। यहां पर हमारे जो वर्तमान केंद्रीय गृह मंत्री हैं उन्होंने बांग्लादेश के संदर्भ में कई बार अपमानजनक बयान दिए। इन्हीं बयानों का बांग्लादेश के द्वारा कड़े शब्दों में विरोध भी किया गया। लेखक कहते हैं कि क्या हमारे विदेश मंत्री अपने कैबिनेट के साथी गृह मंत्री जी को भी ये बताएंगे कि वो बांग्लादेश के संदर्भ में अपमानजनक शब्दों का प्रयोग ना करें, और वो भी तब जब बांग्लादेश अपनी मुक्ति की 50वीं वर्षगांठ को मना रहा है।
भारत ने बांग्लादेश की मुक्ति में एक अहम योगदान को निभाया था। ऐसे में इस तरह के बयानों का आना ये बिल्कुल शोभा नहीं देगा। बांग्लादेश के राष्ट्रपिता शेख मुजीबुर रहमान के जन्म की शताब्दी मनाई जा रही है, तो बहुत महत्वपूर्ण समय है भारत बांग्लादेश के संबंधों में, और वहां पर इस तरह के घटनाक्रमों का आना ये निश्चित रूप से सही नहीं कहा जा सकता है। लेखक यहाँ पर कहते हैं कि देखिए, बांग्लादेश हमारा एक ऐसा पड़ोसी है जो तीन तरफ से भारत से घिरा हुआ है और हम दोनों के हित आपस में बहुत गहराई से जुड़े हुए हैं। बांग्लादेश ने पिछले कुछ समय के अंदर में भारत को पूर्वोत्तर के साथ में जोड़ने के संदर्भ में बहुत सहयोग किया है। हम सभी इस बात को जानते हैं कि जो शेष भारत है, पूर्वोत्तर भारत के साथ में जो हमारा संबंध है वो बस चिकन नेक कॉरिडोर के माध्यम से है, जो कि एक पतला सा गलियारा है, और इसीलिए हम कई सारे अल्टरनेटिव रूट्स की तलाश कर रहे हैं अपने पूर्वोत्तर भारत तक पहुंचने के लिए। हम म्यांमार की मदद ले रहे हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि बे ऑफ बंगाल से होते हुए हम लोग म्यांमार में सितवे बंदरगाह से होते हुए जो हमारे पूर्वोत्तर के राज्य हैं वहां पहुंचने का प्रयास कर रहे हैं। बांग्लादेश भी नदियों के माध्यम से कुछ रास्ते हमको मुहैया करवा रहा है। आइए इसी संदर्भ में और अन्य बिंदुओं को भी देखते हैं। बांग्लादेश में एक बहुत बड़ी तादाद में मुस्लिम आबादी रहती है, हमारे देश में भी रहती है, तो एक प्रकार से हमारे सांस्कृतिक संबंध हो गए। इसके अलावा भुगतान संतुलन की अगर हम बात करें, द्विपक्षीय व्यापार की बात करें, तो भारत बांग्लादेश को निर्यात अधिक करता है, तो निश्चित रूप से हमें फायदा है। हमारे बीच कई सारी नदियां साझा हैं और इसमें लेखक कहते हैं लगभग चौवन नदियां हैं जिनको हम साझा करते हैं, छोटी बड़ी मिला करके। हालांकि कुछ जगहों पर विवाद भी हैं, और जब दो देशों के हित इतनी गहराई से जुड़े होते हैं तो निश्चित रूप से वहां पर कुछ विवाद भी हो सकते हैं। लेकिन देखा यह जाता है कि सहयोग के मुद्दे कितने हैं। जैसे तीस्ता नदी के पानी को लेकर के विवाद है, लेकिन हम इसे सुलझाने की तरफ अग्रसर हैं। इसके अलावा मानव तस्करी के विषय भी यहाँ पर जुड़े हुए हैं। अन्य बिंदु देखते हैं तो बांग्लादेश के मुक्ति संग्राम में भारत ने एक बहुत बड़ी भूमिका निभाई थी। बांग्लादेश के अंदर में कई सारे आतंकवादी समूह भी सक्रिय हैं जिन्हें बाहर से समर्थन तक प्राप्त होता है, जैसे हरकत उल जिहाद अल इस्लामी। अगर हम बांग्लादेश के साथ में अपने जुड़ाव की बात करें तो बंगाली संस्कृति निश्चित रूप से पश्चिम बंगाल और बांग्लादेश के बीच एक कॉमन फैक्टर है। लेखक कहते हैं कि जब बांग्लादेश का निर्माण हुआ तो उसके बाद बांग्लादेश के अंदर में जो शुरुआती सरकारें आई वो कुछ ऐसी थी जो पाकिस्तान का रुख रखती थी, प्रो पाकिस्तानी बिहेव करती थी।
लेकिन जब शेख हसीना सत्ता में आई, जो कि शेख मुजीबुर रहमान की पुत्री हैं, तो इन्होंने भारत के साथ सहयोग को आगे बढ़ाया। इन्होंने बांग्लादेश में मुस्लिम रूढ़िवादी तत्वों को नियंत्रित किया, आतंकवादी समूहों को नियंत्रित किया गया। हमारे पूर्वोत्तर के अंदर में जो अलगाववादी समूह हैं बांग्लादेश में शरण ले लिया करते थे, उनको नियंत्रित करने का प्रयास किया है। और इस पॉलिसी को एकदम स्ट्रिक्टली वो फॉलो करती हैं कि बांग्लादेश की भूमि का इस्तेमाल भारत के विरोध में नहीं किया जा सकता है। इसके अलावा उत्तर पूर्व से जुड़ने के संदर्भ में मैं अभी मैप से समझा के आ रहा हूं आपको, इनका बहुत सहयोग रहा है। इसके अलावा बांग्लादेश ने भारत को अपने यहाँ पर एक निवेश योग्य माहौल दिया है ताकि हमारी कंपनियां वहां से पैसा कमा सकें, लाभ कमा सकें। करीब एक लाख के आसपास भारतीय लोग हैं जो यहाँ पर काम कर सकते हैं। इनका हमारे पास जो आंकड़ा उपलब्ध है, संख्या अधिक भी हो सकती है। लेखक कहते हैं कि बांग्लादेश अब अल्प विकसित देश से विकासशील देश की राह पर आगे बढ़ रहा है और 2026 तक वो ये दर्जा प्राप्त भी कर सकता है। दक्षिण एशिया के अंदर में मानव विकास सूचकांकों में बांग्लादेश का प्रदर्शन बहुत शानदार है। भारत और बांग्लादेश दोनों एक दूसरे पर सुरक्षा और स्थायित्व के लिए निर्भर करते हैं और ऐसे में अगर गैर जिम्मेदार बयान आते हैं तो निश्चित रूप से खटास पैदा करेंगे दोनों देशों के रिश्ते में और जिम्मेदारी पूर्वक दोनों देशों के नेताओं को, चाहे वो सत्ता में हो चाहे वो विपक्ष में हो, द्विपक्षीय संबंधों को मजबूत करने की तरफ आगे बढ़ना चाहिए। स्टूडेंट्स, अब बात कर लेते हैं अगले समाचार की। इसे लिया गया है पेज संख्या एक और आठ से। जीएस टू पॉलिटी के साथ में इसे हम जोड़ेंगे। Journalists need protection against sedition charges, Vinod Dua case की बात कही जा रही है, जरा देखते हैं। दरअसल विनोद दुआ एक वरिष्ठ पत्रकार हैं, पद्मश्री अवार्ड भी इनको मिला हुआ है। इन्होंने प्रधानमंत्री और केंद्र सरकार के खिलाफ कुछ आलोचनात्मक टिप्पणियां की थी और इन्हीं संदर्भों में सत्तारूढ़ दल बीजेपी के एक नेता के द्वारा इनके ऊपर में केस किया गया था सेडिशन का। अब इसी केस में सुप्रीम कोर्ट ने यह कहा है कि सत्तारूढ़ शासन के बारे में अस्वीकृति के कड़े शब्द राजद्रोह नहीं हो सकते हैं। वास्तव में ये बात सुप्रीम कोर्ट 1962 में केदारनाथ सिंह केस में पहले भी कह चुका था। उसने अपने ही निर्णय को दोहराया है एक प्रकार से और विनोद दुआ को उन्होंने छोड़ दिया है। 1962 के फैसले में कहा गया था कि भारतीय दंड संहिता की धारा 124 ए का जो उद्देश्य है वो केवल हिंसक तरीकों से एक कानूनी रूप से स्थापित सरकार को हटाने के प्रयासों को रोकने के संदर्भ में होना चाहिए। मैं कुछ बातें आपको और बता दूं। सुप्रीम कोर्ट ने समय-समय पर धारा 124 ए के प्रयोग के संदर्भ में कई सारी व्याख्याएं की हैं।
और हर बार सुप्रीम कोर्ट ने इस बात को मुख्य रूप से बताया है कि अभिव्यक्ति की आजादी को रोकने में, जो सत्ता में दल हैं उनके प्रति असहमति को दिखाने में, उसको रोकने के लिए धारा 124 ए का प्रयोग नहीं होना चाहिए। इसके पहले सन 2010 के लगभग में असीम त्रिवेदी का मामला भी हमारे सामने आ चुका है, जो कि एक कार्टूनिस्ट है और तत्कालीन सत्तारूढ़ दल का विरोध करने के कारण उन्हें धारा 124 ए का सामना करना पड़ा था और वहां पर भी कोर्ट ने लगभग यही बातें कही थी। न्यायमूर्ति यूयू ललित ने यह कहा कि हर पत्रकार सरकार की आलोचना करने का अधिकार रखता है और अगर वो रचनात्मक प्रयासों को आगे बढ़ाने के लिए सरकार के कठोर आलोचना की तरफ जाता है तो वो भी स्वीकार्य है। न्यायमूर्ति यूयू ललित ने यहां पर इस बात को भी कहा कि सरकार के कार्यों को कानूनी तरीकों से, ध्यान रखना यहां पर यह शब्द महत्वपूर्ण है, सुधारने या बदलने के लिए अगर एक पत्रकार स्वतंत्र भाषण करता है, आलोचना करता है, असहमति दिखाता है, तो देशद्रोह के आरोप लगने की जो परंपरा है, जो हाल फिलहाल में एक हद तक बढ़ी हुई दिखाई पड़ रही है, इसे रोकना चाहिए। मैं आप लोगों का ध्यान मद्रास हाईकोर्ट की एक टिप्पणी की तरफ भी आकर्षित करना चाहूंगा, जहां पर मद्रास हाईकोर्ट ने भी इसी बात को कहा था कि हाल फिलहाल में यह देखा जा रहा है कि अगर मीडिया के लोग, पत्रकार, सरकारी संस्थाओं, अधिकारियों की आलोचना करते हैं कि वो अपना काम ठीक से नहीं कर रहे हैं या वो अपने काम को और बेहतर तरीके से कर सकते थे या नीतियां गलत हैं, इस स्वभाव में तेजी देखी गई है कि सरकारी संस्थाओं और अधिकारियों के द्वारा ऐसी मीडिया संस्थाओं के ऊपर में, ऐसे पत्रकारों के ऊपर में 124 ए का प्रयोग किया जा रहा है या मानहानि का प्रयोग किया जा रहा है। तो यहां पर मद्रास हाईकोर्ट ने स्पष्ट किया था कि लोकतंत्र के अंदर में सहमति के साथ-साथ असहमति का अधिकार भी बहुत महत्वपूर्ण है और सरकारी संस्थाएं इस बात से बच नहीं सकती हैं कि उनकी आलोचना नहीं होनी चाहिए। और इस संदर्भ में सुप्रीम कोर्ट ने भी कहा था कि टच मी नॉट का रवैया छोड़ना पड़ेगा। अब यहां पर न्यायमूर्ति जी ने कहा है, the time is long past when the mere criticism of governments was sufficient to constitute sedition. अब वो समय जा चुका है औपनिवेशिक शासन का, जब महज सरकार की आलोचना करने मात्र से ही राजद्रोह का आरोप लगा दिया जाता था, और अब वर्तमान समय में हम इसे स्वीकार नहीं कर सकते हैं।
जरा बात कर लेते हैं इस कानून की पृष्ठभूमि की। दरअसल स्टूडेंट्स, इस कानून को जेम्स स्टीफन के द्वारा 1870 में स्वतंत्रता सेनानियों के विचारों का दमन करने के लिए लाया गया था। इसे आईपीसी 1870 के अंदर में शामिल किया गया। इस कानून में राजद्रोह के अंतर्गत भारत में कानून द्वारा स्थापित सरकार के प्रति मौखिक, लिखित संकेतों या दृश्य रूप में घृणा या अवमानना या उत्तेजना पैदा करने के प्रयत्नों को शामिल किया जाता है। यहाँ पर सुप्रीम कोर्ट ने बार-बार यह स्पष्ट किया है कि इस बात को ध्यान में रखना बहुत आवश्यक है कि इन सब कार्यों का उद्देश्य अगर हिंसा फैलाना रहा या तख्ता पलट रहा तब इस धारा का प्रयोग किया जाएगा, लेकिन अगर सरकार के कार्यों में सुधार के लिए इनका प्रयोग किया जाता है तब इस धारा का प्रयोग नहीं किया जाएगा। देखिए स्टूडेंट्स, भारत दुनिया का सबसे बड़ा लोकतंत्र है और भाषण तथा अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता लोकतंत्र का एक अनिवार्य घटक है। अतः उन अभिव्यक्तियों या विचारों जो कि सरकार की नीति के अनुरूप नहीं है, उन्हें देश विरोधी नहीं माना जाना चाहिए। धारा 124 ए का दुरुपयोग भाषण की स्वतंत्रता को रोकने के एक उपकरण के रूप में निश्चित रूप से प्रयोग नहीं किया जाना चाहिए। अब हम लोग बात करते हैं अगले समाचार की। पेज संख्या 11 से इसको हम लोग जोड़ेंगे जीएस प्रीलिम्स के साथ में। NASA announces two new missions to Venus. Students, इस बात की घोषणा नासा अंतरिक्ष एजेंसी है जो कि अमेरिका की, इसके नए प्रशासक बिल नेल्सन के द्वारा की गई है। हालांकि अभी इनका नाम कंफर्म किया गया है बिल नेल्सन का, और निश्चित रूप से ये इसके अगले प्रशासक होने जा रहे हैं इस संस्था के। और हम सभी जानते हैं कि नासा दुनिया के अंदर में, अंतरिक्ष क्षेत्र के अंदर में अपने शोधों के लिए, अपने प्रयोगों के लिए एक बहुत प्रतिष्ठित नाम है। तो अब वो शुक्र ग्रह की जांच पड़ताल करने के लिए, उसकी वर्तमान स्थिति आखिर ऐसी कैसे हुई, इसके बारे में जानकारी प्राप्त करने के लिए दो मिशन लॉन्च करने की बात कर रहे हैं। एक बात आप लोग ध्यान रखिएगा कि भारत ने भी इस बात की घोषणा की है, हमारी इसरो ने, कि हम भी शुक्र की जांच के लिए शुक्रयान को भेजेंगे। तो आइए, जब सब लोग शुक्र की तरफ जा रहे हैं तो फिर हम भी जरा शुक्र ग्रह के बारे में कुछ जानकारियां प्राप्त कर लेते हैं। शुक्र को पृथ्वी का जुड़वां ग्रह कहा जाता है कुछ समानताओं के कारण। शुक्र ग्रह की अगर हम बात करें तो यहाँ का वातावरण काफी सघन और जहरीला है। इसमें मुख्य रूप से कार्बन डाइऑक्साइड और सल्फ्यूरिक एसिड के बादल विद्यमान हैं। जो भी सनलाइट इसके अंदर में जाती है वो ट्रैप हो जाती है, जिसकी वजह से इसका तापमान इतना अधिक है कि इसकी सरफेस तक पिघल सकती है उस तापमान में। शुक्र ग्रह उन दो ग्रहों में से एक है जो पूर्व से पश्चिम की ओर घूमते हैं।
पहला शुक्र हो गया, दूसरा यूरेनस है। इसका मतलब है कि यहाँ पर जो सूर्योदय होगा वो पृथ्वी की तुलना में विपरीत दिशा में होगा। इसके अलावा शुक्र के पास अपना कोई चंद्रमा भी नहीं है। यह कुछ मूलभूत जानकारियां हैं जो कि आपको पता होनी चाहिए। अब बात करते हैं मुख्य परीक्षा अभ्यास प्रश्नों की। पहला प्रश्न है, सौहार्दपूर्ण द्विपक्षीय संबंधों के लिए जरूरी है कि आंतरिक राजनीति पर भी निगाह रखी जाए। भारत बांग्लादेश संबंधों के परिप्रेक्ष्य में स्पष्ट कीजिए। 250 शब्द 15 अंक। भूमिका में आप सबसे पहले सौहार्दपूर्ण द्विपक्षीय संबंधों की जरूरत को दिखाएंगे। उसके बाद आंतरिक राजनीति के हितों को साधने के लिए कैसे लोग अंतरराष्ट्रीय स्तर पर प्रॉब्लम्स क्रिएट कर देते हैं उसका परिचय देंगे। फिर भारत बांग्लादेश संबंधों में तनाव के जो कारक हैं उनकी बात कर देंगे। फिर सहयोग के जो विषय हैं उनकी बात कर देंगे। ऐतिहासिक संबंधों की बात कर देंगे। बांग्लादेश एक उभरता हुआ देश है, उसके भविष्य के बारे में आप बात करेंगे और निष्कर्ष में हम बता देंगे कि कैसे दोनों देश आपस में निर्भर हैं और भारत को कैसे बांग्लादेश से अनेकों फायदे हैं। तो बेहतर संबंधों को बना करके रखना वही दीर्घकालिक नीति होनी चाहिए। अगला प्रश्न है, नीति आयोग के एसडीजी इंडेक्स 2020 से सामाजिक समानता पर प्राप्त निष्कर्षों पर टिप्पणी कीजिए। 150 शब्द 10 अंक। भूमिका में आप सबसे पहले इस इंडेक्स का परिचय दे देंगे। मुख्य भाग में आप सामाजिक समानता के जो नए संकेतक प्रयोग किए गए हैं उनको बताएंगे। जो 2018-19 वाले छोड़ दिए गए हैं, पाल्मा अनुपात और गिनी कोफिशिएंट, उनका जिक्र कर देंगे। थोड़ा सा इनका परिचय कर देंगे तो और अच्छा हो जाएगा, उत्तर और प्रभावी हो जाएगा। फिर आप तुलना कर देंगे कि किस प्रकार से पुराने जो अनुपात हैं उनको छोड़ना नहीं चाहिए था, उनको जोड़ करके सामाजिक समानता के नए संकेतकों का प्रयोग करना चाहिए था। तो इससे हमें एक बेहतर पिक्चर प्राप्त हो पाती एसडीजी के संदर्भ में हमारे देश की प्रगति की। निष्कर्ष रूप में इस बात को आप बताएंगे कि अगर आंकड़े पारदर्शी रूप से प्रयोग किए जाएंगे, उनके कलेक्शन की जो नीति होगी वो अच्छी होगी, तो निश्चित रूप से हम लक्ष्यों को बेहतर तरीके से प्राप्त कर पाएंगे। स्टूडेंट्स, वीडियो को लाइक और शेयर करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे तो सारे नोटिफिकेशंस आपको समय से प्राप्त हो जाएंगे। अपना बहुत ध्यान रखिए, अच्छे से पढ़ाई करते रहिए। मैं आपसे मिलूंगा अगली क्लास में। आज के इस वीडियो को देखने के लिए आप सभी का धन्यवाद।